भी देख रहे हैं तो हमें खुला हुआ तो नहीं रखना है, ये बंद भी करना है। तो जो इसमें ये लगा है, ये जो सॉल्यूशन है वो तो हमारे पास अभी है नहीं, ज़रूरी नहीं सभी के पास हो, है ना। तो <clears throat> लो बजट में भी कई बार कुछ चीज़ें करके देख लीजिए आप ज़रूर, मतलब कोई लिमिट नहीं है आपके पास कितने loadcell जो हैं ख़राब रखे हैं और कितनी आप कमाई जो है कर पाओ, इसकी ऐसा कोई लिमिट नहीं बताई जा सकती कि कितनी कमाई हो, लेकिन ये है कि आपकी कमाई होगी ज़रूर। हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका एक नई वीडियो में। आप एक loadcell देख रहे हैं, ये मैंने आपको दिखाने के लिए खोल लिया है। जो इसकी ये वाली लेयर होती है, ये वाली हमने उखाड़ ली है और बड़े आहिस्ता से हमें ये उखाड़नी होती है क्योंकि बहुत हल्के हल्के ये देखिए आप वायर हैं, और अगर ये टूट जाएं तो प्रॉब्लम हो जाती है काफ़ी, क्योंकि इन पे कोई कलर कोड तो होता नहीं कि कहाँ से हमने लेना है और कहाँ पे हमें लगाना है। तो इसमें क्या है, इसमें वज़न ना बताने की प्रॉब्लम है, वज़न नहीं बता रहा है ये। तो अब ये वायर कौन सा है, अगर हम इसको उखाड़ने की कोशिश करेंगे तो ये प्रॉब्लम हो सकती है। और मैं आपको बताऊं, ये जैसे जैसे ये आ रहा है, ये वाला वायर ये ऐसे होता हुआ यहाँ पे आ रहा है हमारे, यानी कि, और ये आप देखिए ये ट्रैक कहाँ पे जा रहा है हमारा, ये ट्रैक और नज़दीक ले आता हूँ, ये ट्रैक हमारा कहाँ पे जा रहा है, ये जा रहा है हमारा ब्लैक पे। तो जो हमारा ये वायर है जो हटा हुआ है, ये आप देखने की कोशिश करें, ये है ऐसे के ऐसे करके ऐसे करके ऐसे, ये देखिए ये ऐसे है, ऐसे ऐसे ऐसे, ये वाला ठीक है, और ये जुड़ रहा है हमारा इस पे ब्लैक पे। तो जब हमारा ये ब्लैक पे जुड़ रहा है तो यानी कि जो हमारी इनपुट है वो ही नहीं हमें मिल रही। जो हमारा ये सिस्टम है पूरा, जो ये व्हीट स्टोन ब्रिज बना है, तो इसमें क्या हो रहा है कि हमारा, तो इसमें एक तरह से आप अगर समझने की कोशिश करें तो ग्राउंड ही नहीं जुड़ रहा है, तो ये ग्राउंड का इशू है। अब क्या करते हैं, इसको यहाँ से ज़रा सा खुरचते हैं इस वायर को, इसको मैं खुरच लेता हूँ ज़रा सा।
और फिर इस पे सोल्डिंग जो है करके देखते हैं क्या होता है। लोड सेल रिपेयरिंग के लिए काफ़ी कमेंट आए थे और आप लोगों के जब आप वेट मशीन का काम करते हैं तो काफ़ी लोड सेल आपके पास इस समय भी ऐसे होंगे जो रिपेयर नहीं हो पा रहे होंगे। तो अगर आप उनको रिपेयर कर लेंगे, जैसे मैं बता रहा हूँ कि आपको देखो सबसे पहले क्या करना है, यहाँ पे आपको बिना इसको ओपन करे एक बार तो रेजिस्टेंस चेक कर लो, मैंने अपनी वीडियो में बता रखा है। एक बार हम वायर को ऐसे चेक कर सकते हैं, ग्रीन पे लगाया, फिर देख लिया ग्रीन कहाँ पे है, यहाँ पे है। इस तरीके से आपको ये सभी वायर चेक कर लेने हैं। वाइट कहाँ पे है, यहाँ पे है, ठीक है। रेड कहाँ पे है, रेड हमारा ये रहा, इस तरीके से। तो देखो कई बार ऐसा होता है, आप अपने जो भी आपका कार्यस्थल है, कई बार ऐसा होता है कि नहीं कोई काम आ रहा होता, लेकिन हमारे पास कुछ पेंडिंग ऐसी चीज़ें पड़ी रहती हैं। अगर हमको किसी वीडियो से कुछ ऐसा आइडियाज़ हमें मिल जाए जिससे हमारे 100, 200, 400, 500, हज़ार रुपये तक की इनकम अगर हो जाए तो मैं समझता हूँ <coughs> ये बुरी बात तो होगी नहीं। तो खाली समय में सीख लेना चाहिए। तो ऐसा हमने किया, हमारे ये वायर प्रॉपर चेक हो गए, सोल्डिंग चेक हो गई। तो अभी इसमें प्रॉब्लम क्या है, इसमें ये देखिए आप, ये यहाँ से ये जो हमारा ये रहता है, देखो इसमें जो हमारा, मैं ज़्यादा इसको साफ नहीं कर पा रहा क्योंकि ये बहुत ही सेंसिटिव केस रहता है। तो ये होता है जी जो भी है सारा हमारा वेट बताने का जो मेन चीज़ है वो देखो ये रहता है, ये आप देख रहे होंगे ये इतना ये रहता है जी हमारा असली जो चीज़ है वो ये ही है, इससे ही हमारा वेट वगैरह का पता चलता है। तो ये क्या है, ये वायर जहाँ तक मैं समझ रहा हूँ यहाँ से ये हटा हुआ है, क्योंकि इनका सीरीज पैरेलल सीरीज पैरेलल ऐसा होके ये जुड़े रहते हैं चारों। तो अब मैं क्या करता हूँ, एक बार सोल्डिंग करता हूँ। एक बार तो ऐसा करता हूँ, आपको एक कार्ड में दिखाता हूँ कि प्रॉब्लम पहले पता तो चले क्या है। तो मैं एक कार्ड जोड़ लेता हूँ, वीडियो को भी रोकता हूँ।
तो ये मैंने कार्ड जो है लगा लिया है और आप देख रहे हैं ये इसमें प्रॉब्लम है। इससे पहले क्या था, इसमें ये वेट बिल्कुल नहीं बता रहा था, लेकिन अब प्रेस कर रहे हैं बता रहा है और क्या है कि ये रनिंग भी कर रहा है। तो ये जैसे मैंने इसकी जो ये लेयर है वाइट वाली, ये जैसे ही रिमूव करी ये देखने के लिए कि क्या इसमें इशू है, तब ये कुछ इस तरीके का भी करने लगा रनिंग का।
तो अभी क्या करता हूँ मैं, इसकी सोल्डिंग करता हूँ।
लेकिन इसमें शुरू में ऐसा नहीं था, ये वेट नहीं बता रहा था। तो ये है इसमें इशू।
जो हमें दिखाई दिया है वो क्या है, इसमें पहले क्या था, इसमें बिल्कुल वेट नहीं बता रहा था। अभी क्या हुआ, देखो इलेक्ट्रॉनिक आइटम है, ऐसा नहीं कि जो प्रॉब्लम दिखाई दे रही है बस वही दिखती रहेगी, कुछ भी प्लस माइनस हो जाता है। तो अभी इसमें क्या हुआ, इसमें कुछ वेट हमें दिखाई दिया जो रनिंग कर रहा है, तो कुछ ऐसा भी है। तो अभी देख लेते हैं। तो ये मैंने जोड़ दिया वायर, आपको दिखाता हूँ। ये जो वायर था ये मैंने यहाँ पे सोल्डिंग इसकी कर दिया। तो अभी देखते हैं क्या है हमारा। अभी लाइट मैंने कर दी है ऑफ, जिससे हमारा जो डिस्प्ले है वो प्रॉपर दिख सके। और जो हमें एक जो हमारा ग्राउंड था इसमें loadcell में हमारे, वो हमने जोड़ा है, आपको दिखा दिया। अब हम देखते हैं होता क्या है। तो कार्ड को करते हैं अब ऑन, कार्ड ऑन करके देखते हैं। पहले हमारा क्या था, ये वजन भी नहीं बता रहा था, और उसके बाद फिर क्या हुआ इसमें, अभी जो थोड़ा बहुत हमने ये इधर से ऐसा खोला तो क्या हुआ कि कुछ वेट इसमें <clears throat> इसमें प्लस माइनस होता दिख रहा था, यानी कि रनिंग। लेकिन उससे पहले ये बिल्कुल इस तरीके से जीरो था, ठीक है। तो अभी हमने जब वो वायर जोड़ दिया है तो क्या हुआ है, वो जो वायर जोड़ दिया है तो उसकी वजह से जो यहाँ पे जो कुछ काउंटिंग चल रही थी वो ख़त्म हो गई है। लेकिन अब देखते हैं क्या वेट भी हमारा बताता है। तो क्या करते हैं, इस पर प्रेस करते हैं, तो आप देख रहे हैं ये वेट हमारा बता रहा है। तो कुछ वेट इस पे ऐसे रख के देखते हैं, कोई वेट ले लेते हैं। अभी देखते हैं इस पे ये रखते हैं,
तो अब देखते हैं इसमें ये वही वाला कार्ड है जिसमें ब्राइटनेस डिस्प्ले की बहुत कम थी और देखो अब इतनी ज़्यादा है कि अब लाइट बंद करने पे भी नहीं दिख पा रही है। मैं क्या करता हूँ, रूम की भी बंद कर देता हूँ एक बार। ये देखिए आप, अभी वेट हमारा जो है वो स्टेबल है। आप देख रहे हैं स्टेबल हमारा वेट है। मैं लाइट ऑन करता हूँ, वेट हमारा स्टेबल है। एक कंडीशन हमारी ये थी कि हमारा जो है वज़न नहीं बता रहा था, लेकिन वो कंडीशन तब की थी जब मैं ये कार्ड नहीं जोड़ा था, वो पहले देख रखा था। जब मैंने आपको कार्ड जोड़ के दिखाया तब ये <clears throat> wait नहीं बता रहा था और ये यहाँ पे कुछ काउंटिंग जो रनिंग वाली प्रॉब्लम थी वो कुछ थी दो डिजिट में। तो अभी क्या किया हमने, हमें जो प्रॉब्लम दिखाई दी, प्रॉब्लम हमें ये दिखाई दी जो ये वाला स्ट्रेन गेज है हमारा, जैसे हम चेक करते हैं, पिछली वीडियो में मैंने आप लोगों को बता रखा है कि <clears throat> ये जो टेस्टिंग का प्रोसीजर है ये हमारे सर्किट को दिखा देता है। जैसे कि ये वायर, ये वाला जो वायर है, ये वाला वायर हमारा यहाँ जुड़ा हुआ है, इसको दिखा देगा। ये यहाँ पे जहाँ पे जुड़ रहे हैं वो जुड़े हुए हैं वो दिखा देगा। लेकिन ये जो टेस्टिंग का प्रोसीजर है ये पूरे loadcell की टेस्टिंग को नहीं बता पाने का, ठीक है। तो अभी इसमें क्या हो रहा था, जो हमारा ये वाला सेंसर लगा है, ये वाला, ये आप देख रहे हैं, ये वाला जो सेंसर लगा था, इस वाले सेंसर के लिए हमारा जो ये, जहाँ तक मैं समझ रहा हूँ, ये ग्राउंड ही है। मैंने आपको बहुत बारीक से दिखाया है, ये एक बार फिर दिखा देता हूँ। ये जो वायर आ रहा है हमारा, ये ये ऐसे होता हुआ यहाँ पे आ रहा है और इसका ट्रैक आप ये देखिए, ये ट्रैक कहाँ पे जा रहा है, ये देखिए, ये आप किस तरीके से देख पाएँ, ये देखिए, अभी आप देख रहे होंगे ये जो ट्रैक है ये हमारा इस पे जा रहा है, हमारा माइनस पे, यानी कि ब्लैक वायर पे। तो ये हमने जोड़ दिया और अब हमारा जो प्रॉब्लम है वो बिल्कुल सोल्व हो गई है। कीपैड ले लेते हैं, इसको जीरो कर दें एक बार, तो हमारी प्रॉब्लम सोल्व हो चुकी है। जीरो कर दिया कीपैड से, अभी ये जीरो स्टेबल है। यहाँ पे कुछ प्रेस करते हैं तो वेट हमारा दिखा देगा, नहीं तो ये हमारा जीरो है। अभी इसका एक काम हमें और करना पड़ेगा। अभी क्या करते हैं,
मैं वीडियो को लंबी जो है कभी नहीं करना चाहता हूँ, लेकिन कुछ चीज़ें देखो ऐसी होती हैं वो बतानी भी पूरी चाहिए। मैं भी क्या करता हूँ, ये कार्ड कर देता हूँ बंद, इसकी सप्लाई निकाल देता हूँ। तो हमारा कार्ड जो है बंद हो गया है और कीपैड को भी साइड करते हैं। तो loadcell तो हमारा रिपेयर जो है हो चुका है। अब हमें इसको खुला नहीं रखना, इसको, इसके लिए हमें क्या करना होगा वो एक बार देख लेते हैं। ये आप देख रहे हैं, ये मोमबत्ती है, अभी आप खुला हुआ भी देख रहे हैं, तो हमें खुला हुआ तो नहीं रखना है, ये बंद भी करना है। तो जो इसमें ये लगा है, ये जो सॉल्यूशन है वो तो हमारे पास अभी है नहीं, ज़रूरी नहीं सभी के पास हो, है ना। तो <clears throat> लो बजट में भी कई बार कुछ चीज़ें करके देख लेनी चाहिए। तो अभी क्या <clears throat> करते हैं, आयरन है, ये है हमारी मोमबत्ती, ठीक है। क्या करेंगे इस पे इस तरीके से करेंगे, इसको इस तरीके से करते जाएंगे। दोस्तों इस वीडियो से आप ज़रूर, मतलब कोई लिमिट नहीं है आपके पास कितने loadcell जो हैं ख़राब रखे हैं और कितनी आप कमाई जो है कर पाओ, इसकी ऐसा कोई लिमिट नहीं बताई जा सकती कि कितनी कमाई हो, लेकिन ये है कि आपकी कमाई होगी ज़रूर। देखो मेरी तो कमाई हो रही हो अभी या ना, लेकिन मैं सोचता हूँ आप लोगों की कमाई होती रहे। देखो मुझे तो अभी व्यूज़ वगैरह इतने नहीं मिल पा रहे, बस मेहनत ही चल रही है, आप लोगों का ही सहारा है, सपोर्ट है। तो मेरी तो अभी कमाई नहीं चल रही कुछ भी, लेकिन ये है कि आप लोगों की कमाई का मैं कुछ भी अगर कर पाऊँ मेरी तरफ से, तो ये है। इसको इस तरीके से कर दिया प्रॉपर, इसको इस तरीके से कर देंगे। अभी क्या लेते हैं, इसमें जो हमारा वायर है ये ये उठ रहा है, एक बार से इसको इस तरीके से दबा लेंगे। और ये हमारा loadcell जो है कंप्लीट हमारा इस तरीके से बंद हो चुका है।
आपके माइंड में इसको जो हमारा ये खुल जाता है, इसको बंद करने का को, कोई और किसी तरह का आइडिया हो तो आप वो भी यूज कर सकते हैं। देखो मेरे पास तो लो बजट में अभी यही आइडिया था। ज़रूरी नहीं हम रिपेयरिंग तो कर रहे हैं लेकिन उसको इतना कॉस्टली कर दें कि उसकी कीमत का जो हम रिपेयर कर रहे हैं वो ही दूसरा आ जाए। तो देखो रिपेयरिंग ऐसी भी नहीं होनी चाहिए, रिपेयरिंग बस ऐसी हो कि हाँ रिपेयर हो जाए और हमारा जो ज़्यादा लागत हमारी ना आए। तो अभी आप जो देख रहे हैं ये हमारा वही loadcell है। देखो ये हमारा ज़्यादा वाइट करके है और ये हमारा कुछ ट्रांसपेरेंट है। आप देख रहे हैं मोमबत्ती हमारी ये ट्रांसपेरेंट है। तो आप देख रहे होंगे आपको यहाँ पे कुछ वायर ये दिख सकते हैं, लेकिन ये वायर दिख रहे हैं अलग बात है, लेकिन ये बंद बिल्कुल हो चुका है हमारा loadcell. देख रहे हैं आप, ये बिल्कुल बंद हो चुका है। ठीक है, इसमें और इसमें आपको ज़्यादा अंतर दिखाई नहीं देगा, देख रहे हैं आप। तो ये इसमें हमने रिपेयर इसको करा और एक बार से फिर देख लेते हैं कि जिस तरीके से हमने इसको करा इसमें कुछ और इशू एरर वगैरह तो नहीं आ गया, क्योंकि मैं बार-बार कहता हूँ इलेक्ट्रॉनिक आइटम है, कभी भी कुछ भी इसमें किसी भी तरह का एरर आ सकता है। तो एक तो वो वाली प्रॉब्लम जो हमारी इस तरीके से जुड़ते ही हमारे यहाँ पे काउंटिंग आ रही थी, ठीक है, और वो काउंटिंग नहीं आ रही है, माइनस नहीं है, कोई काउंटिंग वगैरह नहीं, कुछ नहीं। और दूसरी ये कि अगर हम वेट रखें तो वो स्टेबल हो। जब हमारी जीरो स्टेबल हो जाती है तो हमारा वेट भी स्टेबल हो जाता है। तो जब इसको हम कैलिब्रेट करेंगे, आपने पहले देखा था चालीस आ रहा था, पच्चीस है, वो कोई एरर नहीं, वो जब हम अच्छे तरीके से इसको मैनेज कर देंगे। अभी ये कार्ड में भी प्रोग्रामिंग शायद जो हो रही है वो शायद एक क्विंटल के से ज़्यादा के लिए हो रही है, तो वो सब प्रोग्राम से हो जाता है। फाइनली ये है कि हमारा जो loadcell था वो रिपेयर हो चुका है। जब ज़ीरो स्टेबल हो जाती है तो वेट भी हमारा स्टेबल ही रहता है। तो मैं समझता हूँ इस वीडियो के माध्यम से आप हज़ारों रुपए तो शायद कमा पाएँ, है ना। तो बस इसी बेस्ट विशेष के साथ वीडियो का एंड करते हैं। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।